नया सिलेबस हो चाहे पुराना सिलेबस हो, chapter 6.1 क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन नंबर दो देख, क्योंकि पुराने सिलेबस में था और कोरोना का जो नया सिलेबस निर्धारित हुआ है उसमें भी क्वेश्चन नंबर दो है। आई बात समझ में? ये चैप्टर जो 6.1 है वो आपका पहले भी था और आज भी है। आई बात समझ में? कौन सी चीज़ हटाई है मैं आपको दोबारा बता दूंगा, या फिर जैसे जैसे क्वेश्चन करवा रहा हूं वैसे वैसे बता दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिए, बहुत ही अच्छी तरीके से समझा है, काफ़ी बच्चों ने पसंद किया है। आप नए हो तो आपको भी पसंद आएगा। आ रही है बात समझ में? करते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो ऐसे कह रहा है कि एक्स वाई और एम एन है ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। एक्स वाई और एम एन है ना, ये ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। <clears throat> कोण पी ओ वाई बराबर नब्बे डिग्री है, यानी कि ये वाला जो कोण है ये नब्बे डिग्री है। ए और बी कोण है ना, इनका कोणों का अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन, और कोण सी का मान ज्ञात करना है। आ गई बात समझ में? एकदम इजी वे में करेंगे। क्या करेंगे? एकदम इजी वे में, ध्यान से देखना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। मेरे साथ साथ उतारना बेटा, मैं मिटाता जल्दी हूं, साथ साथ लिख लेना। देखो सबसे पहले क्या करेंगे, आपको दिख रहा होगा कोण पी ओ एक्स प्लस कोण P O Y is equals to one eighty degree. चूंकि रेखिक युग्म कोण, चूंकि रेखिक युग्म कोण, देखो ये कोण किया है मैंने बराबर और ये कोण बराबर किया है और दोनों को जोड़ा है 180 डिग्री के बराबर किया है, और क्या कहा है कि ये रेखिक युग्म कोण है। जी बिल्कुल है, एक रेखा के ऊपर की ओर बने हुए कोण 180 डिग्री के हों तो 180 डिग्री के होते हैं। यहां पे कोण पी ओ वाई का मेरे पास मान है, तो यहां से पी ओ एक्स का मान मैं निकाल सकता हूं बराबर 180 डिग्री, चूंकि कोण पी ओ वाई बराबर 90 डिग्री। यहां से कोण पी ओ एक्स बराबर 180 माइनस के 90, तो यहां से बच जाएंगे 90। मोटा मोटी मैं कहूं तो कोण पी ओ एक्स बराबर कितना आ जाएगा, 90 डिग्री। एक चीज तो ये आ गई, सबसे मेन चीज। अब इसने क्या कहा है कि ए और बी का जो अनुपात है वो दो अनुपात तीन है। ये तो अनुपात है, इसको कोण बनाना चाहूंगा तो मैं के से गुणा कर दूंगा, दो के या तीन के। अब क्या हो गई, ये कोण हो गई। देखो आपको ये कह दे कि पूरे कोण का योग 90 डिग्री है और इनका अनुपात दे दिया ये है, तो आप कोण निकाल सकते हो। तो मैं दोनों कोणों को अगर जोड़ूं दोनों कोणों को जोड़ूं तो मेरा 90 डिग्री आता है। दो के तीन के कितना होगा, पांच के होगा और बराबर कितना होगा, 90 डिग्री होगा। जब आप के को मान निकालेंगे तो नब्बे बटा पाँच और मेरे हिसाब से अट्ठारह आ जाएगा। थारे हिसाब से कितना होंगे कमेंट करके बता दो ध्यानी, ठीक है। के को मान कितना आगो, अट्ठारह आगो। अब एक चीज बताओ थे मैंने, जब के को मान अट्ठारह आगो तो मैं पहले के मान्यो हो ए बराबर दो के माना था ना, तो दो गुणा के का मान अट्ठारह रख दो, अट्ठारह दूनी छत्तीस डिग्री। ए का मान आ गया छत्तीस डिग्री। बी का मान, बी का मान मैंने माना था तीन के, तो तीन गुणा अट्ठारह बराबर अट्ठारह तीन चौवन डिग्री, यानी इसका मान आ गया छत्तीस डिग्री, इसका मान आ गया चौवन डिग्री और टोटल हो जाएगा आपका कितना, नब्बे डिग्री। हो गया काम। अब लेके चलो, किसको लेके चलोगे, यहां पे लेके चलोगे कोण, यहां पे चलोगे अक्स ओ एम, ठीक है, या फिर एम ओ अक्स बोल दो। आपको पता है कोण होता है उसको बीच में लेकर बोला जाता है। एम ओ अक्स और प्लस में कोण हो जाएगा आपका एन ओ अक्स और बराबर कितना, 180 डिग्री। मैंने इस कोण को ले लिया बेटा और इस कोण को ले लिया, दोनों कोणों को लिया है, 180 डिग्री के बराबर किया है। चूंकि ये भी क्या है आपके रैखिक युग्म कोण है, मेरे को दिखाई नहीं दे रहा होगा शायद आपको, ऊपर लिख देता हूं। ये चीज हो गई, मैं मिटा रहा हूं इसको, ध्यान में रखना बेटा। ये चीज हो गई ना इतनी। अब क्या करेंगे, यहां पे इस कोण का मान तो मेरे पास है एम ओ अक्स का, अभी बी का मान निकाला, कितना निकाला है हमने, चौवन डिग्री निकाला है, तो इसका मान तो रख दो चौवन प्लस कोण एन ओ अक्स और बराबर में आपका कितना है 180 डिग्री। कोण एन ओ अक्स, इसी का दूसरा नाम क्या है बेटा, इसको बराबर में लिख सकता हूं सी के, इसका दूसरा नाम क्या है, सी है। बराबर क्या हो जाएगा 180 माइनस ये प्लस में है इधर आ जाएंगे माइनस के हो जाएंगे। तो देखो घटा दो इसमें से, जीरो में से चार जाएंगे नहीं, छह बच जाएंगे, आठ में से आपके छह गए या फिर सात में से आपके पांच जाएंगे, दो बच जाएंगे और आपका एक बच जाएगा। तो सी का मान है वो आ जाएगा 126 डिग्री। आई बात समझ में? सबसे पहले हमने क्या किया कि इन दोनों कोणों को बराबर किया, इस कोण को और इस कोण को मैंने बराबर किया, रैखिक युग्म कोण हो गए, तो ये नब्बे है तो ये टोटल भी नब्बे बच गया। पता तो चल रहा था लेकिन हमने निकाल के देखा क्योंकि हमें नंबर ही इसी चीज के मिलते हैं। आ गई बात समझ में?
तो हमने क्या किया कि इनको नब्बे कर दिया, दोनों का अनुपात दे रखा था, अनुपात से मैंने कोणों को फाइंड आउट कर लिया। ये तो आ गया छत्तीस डिग्री का, ये आ गया चौवन डिग्री का। जब मेरे पास ये मान आ गया तो मैं इसको निकाल सकता हूं। क्यों? क्योंकि ये देखो यहाँ पे रेखिक युग्म कोण है, दिख रहे होंगे आपको। इन दोनों को इन दोनों को जोड़ के एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर किया और ये क्या हो गई, रेखिक युग्म कोण हो गए। और यहां से मैंने इनका मान रख दिया, एक का मान चौवन डिग्री आया तो दूसरे का मान एक सौ छब्बीस डिग्री निकाल लिया। ठीक है, पहला क्वेश्चन हमने कर लिया पहले वाले वीडियो में और दूसरा क्वेश्चन कर लिया इस वाले वीडियो में। आई बात समझ में? क्वेश्चन कैसा लगा आपको, इसका तरीका कैसा लगा, कौन सी चीज़ अच्छी लगी, या फिर मतलब मेरा जो तरीका है वो हार्ड है, तो एक छोटा सा कमेंट करके बताना। ठीक है, आपके कमेंट का स्वागत करता हूं और मिलता हूं अगले वीडियो में। तब तक के लिए राम राम।